गुड मॉर्णिंग फ्रेंट्स आज हम लोग का जी एस का टेस्ट नमबर तीन है और इसमें क्या देखेंगे हम लोग बहुत ही महत्यपूर्ण जी एस के ट्रॉपिक संबंद्र कोश्चन जो हम लोग का टार्गेट क्या है बीपीएसी 66 या इपीपीएस का जो प्री एक्जा और आप शर्तिया को बांस कर जाओगे क्लियर है तो देखते हूं रिया अंतरीक ऊर्जा से बिद्जोथ ऊर्जा में बदलने का यह उंतर है इसमताइए का यह कोन है जो यह आंतरीक ऊर्जा को में करेद बिदुर्ट करेंगा मीज़ूत मोटर माइक्रोफों डाइनमो पहल या न्तिरी उर्जा को बिजली में परिवर्तित करेगा है और मांको तो यह इकार राए है परिवर्तन किया जयता है नाम जैसे इस बिदूallen रसायनिक उर्जा का विजूत उर्जा में परिवर्तन विजूत बल्ब विजूत उर्जा का उस्मा एवं परकास उर्जा में परिवर्तन डाइनेमो टर्वाइन यांतरिक उर्जा का विजूत उर्जा में परिवर्तन फोटो इलेक्ट्रिक सेल यहां परकास उर्जा को विज और जामाद यांत्र यांत्री कोड़ों धोनी उर्जा में परिवर्तीत करता हैं यह बिहार का फेबुरिट एब अगया अठार सोच्छान दावरान बिहार में करांती कालीयों का नेता कौन था बोलिये तो यह कुमर्सिंहाद कर लीडि़े बिहार के किस वकील ने असायों का अंदुलन के समय अपनी लाप परद वाकालत छोड़ दी थी यह अच्छा खाता पैसा कमा रहत छोड़ दिये क्या नाम था नाम था राजिंदर परसाद भारत के पहले राष्ट पति यहां देखिए बिहार परांतिय समयलन की बैठाग अगास नियुक्त परसाद ने अजर्शिता की और यह हुआ कहां तो भागलपूर में इसमें असायों का अनुबोधन किया गया जिसमें बिहार के वकीलों ने में को राजिंदर परसाद और अनुगरन रायंसी महेंदर परसाद तथा बड़े नंदन परसाद आदी ने अपनी वकालत छोर दी 2011 की जंगन्ना के अनुसार बिहार का जन संख्या कितना है कितने नंबर पर है तो बिहार के अबादी विलवभवी तेरा करूर होगी वर्तमान में लेकिन 2011 के हिताब से दस करूर तीसला की सम्ठिंग है और रंक कितना है तो बिहार का इसमें भी टौप नहीं यह ती आगे बढ़ते हैं लेकिन सबसे घाना राज कुन है तो बिहार है पर्थी व्यक्ति किलो मीटर पर्थी कितना लोग रहता है स्वरी परती किलो मीटर 1106 रहते हैं और वहां ही पुरे देश में बात हो जाए तो मातर 382 लोग ही रहते हैं समझे कितना अंतर है बिहार का पहला कुतुबुदीन एवा को उसके साथी सहीवी लोग पंजाब और दिली के आसपास ही लगे हुए थे वह उस समय बिहार एक बंगाल तक चला गया था या कुतुबुदीन एवा का एक सैन सीपाह सालार था जिसने बिहार बीजे के दोरान प्राचीन नलंदा विस्विद्याल कि ने किया था तो कुमार सुरी कुमार गुप्त पर्थम ने तथा बिक्रम सीला विस्विद्याल कर निर्मान कौन जिसके संस्थावक गोपाल थे पाल वंस वाले को धर्म पाल ने किया था अकिल भारतिय किसान कॉंग्रेस का गठन कभ हुआ तो 1936 में कहां हुआ तो लखन में की गई स्वामि साजानदीश्वाइनसर breaths का द्याक्ष एंजespère गांता महासची नूख्त कि गया क्या थिया नेननि लिखित में से किस गुप्त सासक को खुनों के आकरमन का सामना करना पढा था किस गूप्त सासको नाहीं कि इनमें से कौनसा कशन सही नहीं है किसके सम्व काल में यातरी वेंसंग आया था याद कीजिए वेंसंग नहीं हर्श वर्धने काल में वेंसंग चंद्रगूप्त के समय में को नहीं था दो फायान और वह पहला चीनी यातरी था विक्रमादित उसकी उबाधी थी सब बते सही है मौर काल में सिच्छा का सरवाधिक प्रसीद केंदर कौन था तो यह कहां था चंद्रगूप्त मौर कहां पढ़ता था तो तक्सिला में जाना कहां पढ़ाते थी तो तक्सिला में बिहार प्रांति किसान सभा का गठन कभ हुआ था तो मार्च 1929 में और किन लोग ने किया था स्वामित स्वाजा नंद के द्वारा किसान सभागा घठन किया गया था इसका उद्ध जमिंदारों के वीरूद को उदिकारों की वरख्षा करना था जार्खन बिहार कि अलग हुआ कि बिहार का बठवर जानते हैं कितना बार हुआ है अब तक चार बार सबसे पहली बड़ बिहार उन्हीं सो पांच में लेकिन उसमें बिहार नहीं अलग था उसमें बंगाल ही दो भागों में था एक तरफ हिंदी भासी और बंगाली भासी छेतर था लेकिन हिंदु एक तरफ मुसलमान अलग लेकिन 1912 में जब बटवरा होता है इस बार हिंदी भासी अलग और बंगला भासी अलग इसमें बिहार और उडिया छेतर इन दोनों को मिला कर एक नयाया राजी बिहार बनाया गया जिसकी राधानी पठना थी फिर उन्हें इस आगे बरता समय और 1936 में अब उडिशा को अलग कर दिया जाएगा तो अब आज का बिहार है इससे बड़ा बिहार था जिसमें जारखंड भी था फिर जारखंड की समय वर्स 2000 महीना नौवंबर का कब तो 15 नौवंबर 2000 की बात है उसमें भीहार एक बार फिर बिहार टुक्रे टुक्रे हुआ और इस पर बिहार के जितने भी संसाधन थे प्रकृतिक संसाधन खंड इस सब कुछ जम्दल सब कुछ जारखंड को मिले बिहार को क क्या जानके सो बता सकते हैं गुप्त समराज के उद्भव के संदर्व में निमलिखित कत्रों में से कौन सा असत्त है याद किजिए असत्त पूछ रहा है उन्होंने अपने राजे अपना राजे कुसान वंस नहीं कनिस्क वाला राज के औसे सो पर अस्थापित किया सही है इसकाल में उत्तर प्रदेश का अधिक महत्तो वाला अच्छेतर था गुप्त काल में जीन लगाम और जूतों का आविसकार हो चुका था इसकाल में गुर्शोवारों की भूमीका हो गई थी तो देखते हैं कोश्चन इसमें गलत कोई है नहीं देखिए गुप्त काल में जीन लगाम और जूतों का विश्कार नहीं हुआ रहाओगा तब इन्हें बाद पुछते हैं क्योंकि यहाँ पहले से ही हो चुपा था और इसकाल में उत्तरप्रदिस का महत तो अधिक था इसकाल में जीन लगान बटन वाले कोट पतलून और जूतों का इस्तेमाल करना इन लोगों ने कुसानों से सिखा था इन सब से उनमें गथिस हिलता आई और उनके गुर्सवारों का क्या हुआ तो कारे छमता में विस्तार हुए है स्वतंतरता पूर बिहार में निमलीखित में से एक वर्चव सो जातीन नौ थी यह बार बनाता है नाम क्या है इसके मुख्वंतरियां भी खुर्मी महुद फॉर्वड बोलो कि अस्थापना कितने कि थी दो सुभास चंदर बोस ने कब तो बात है 1949 की क्या हुआ थ सब्सक्राइब के दिया और सब्सक्राइब करने करने के लिए और चले में गूद शुर्णिया कर दिए याद किजिए तो अधियर मनाहे जाता है राजिंदर प्रसाद को और यह समय चौड़ देंगे और एक नया पाठी बनाए जिसका नाम था फ़रवौर ब्लोग और यह अधिक सिवाश्चेदर वो से एकईस अक्टूबर उने सोते तालिस को सिंगापूर में सोतंते भारत की और स्थाइ सरकार की अस्थापना कि थी गंगा नदी के किनारे बसा सबसे बरा सोहर कौन है कलकता न लगाईएगा न पठना कि कलकता होगी नदी किनारे हैं गंगा नदी के किनारे बसा सबसे बरा सोहर कौन है तो कानपूर है किस नदी पर स्यू समूंद्रम जल प्रपात अवस्थित है तो यहार दक्षिन की बात हो रही है नाम है कावेडी इसकी उचाई 98 मीटर है और स्यू समूंद्रम एवं स्री रंग पठनम दीपों के अमध यह अवस्थित है जो मैसूर जीले में इस्थित है निमलिखीत में से की सासक ने सुलह कूल की निती अपनाए थी कौन जो से सुनू रहा होगा तो नाम हिनका अकबर है हूजके अलाउदिन खिल जी के आकर्मन के समय देवगिडी को सासक को था वह है चंदर देव थे पहले तो टेक्स किने समाना किया फिर न मतीये तो अलाउदिन खिल जीने इनको पकर कर लिए फिर एक साल तक रखा जब मान मनुग्ल हो गया तो फिर कि अलाउदीन खेली ने पैसा सुने चांदी देकर इनको फिर वहां का राजा बना दिया यह बात है बार्द सोच्छानवे में आकर्मन किया गया था इस समय अलाउदीन काराका उसमें गौर्णर था जब आकर्मन हुआ था उसमें की बात है राजस्थान के बीकानेर में 15 कितना दिखाए जाएगा इसका एक सुत्र होता है लिखी याथ किजिए सी बाई फाइब बराबर एफ माइनस 22 बटा 9 अब इसे पूट कर दीजिए सी में क्या लिखेंगे हम लोग पचास में लिखें पचास तो इसको कर दीजिए क्या एका 10 अब 10 को इसे नो से गुना करे आइट उतर कौन होगा ए आगिया सी बाई फाइब बराबर एफ माइनस 32 बाई 9 कि ए पाइसेज टू इंडिया किनके दोरा राचित है तो ए पाइसेज टू इंडिया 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 राचिता कौन है एम फोस्टर निम लिखीत में से कौन सा एक वह छोटा होंगे एंस चरन यानि इरोजन अपर्दन कहीं इसको प्रकिरिया का परी नाम है कि एसकर फ्योड यह सब जोगरफी में पढ़ेगा तो होता क्या एक तरंग जनीत कुछ यानिकी नदी द्वारा बनाए गई नदी के अपर्दन से बनने वाले आकिरती समूंद्रों के तरंग द्वारा बनने वाले आकिरती वायू के द्वारा बनने वाले आकिरती ही मोट के द्वारा बनने वाली आकिरती यां हावाओं के द्वारा बनने वाली आकिरती यां उसी के सब नाम है जिसमें पूछ रहा है कि छोरण से बाली आथ हैं तो एसकर फ्योड फ्योड तर तर तो यह सब्सक्राइब नहीं है यह बनने वाला है इसी तरह सर्क औरेटे प्याला स्टैक समूद्र में ख़ड़ा होता है प्याला यह हवाओं के द्वरा इससर से हवाय बहेंगी तो यहां पड़े गठा बना देती हैं और स्वर्क औरेले नुनाटा के सब क्या है ते सब यह जो से नीडमीत हो गिया और पर्दीज नहीं है लीवीज एस्टेगले माइट टाइट यह सब क्या है दिपोजीटिसन से बना है मोनाद नोक और ड्रमली यह दोनों क्या होगा यह दोनों चरन से बने हैं लेकिन हमें कोश्चन का उतर कौन होगा सा उतर बी होगा देख का नाम है जेम्स हर्टन इन्होंने इस चक्रिए पर्दी का ऊधार नां दिया था कि मतलब क्या पताया इन्होंने नहीं है कि चारधरी में पुरीदृिया का निर्मान होगा है पर्थम स्रीनी में महादीप और महसरण का परवत और पठारों कर निर्मान होगा तिरतीय सिरेनी में परवत पठारों से क्या होगा जल प्रपात बाट का मैदान प्रतिय धाल हीमानी घाटिया हीम गहवर हीमोड फूलीन रोधिकाएं बजादा बालू टिब्यादी कर निर्मान होता है चम्लक्त कि जूल सक्टिया चलिए वह कपर्मुक कारन क्या क्या है भू संचलन इन जो पलेटे प्रपी शक्ति रहती उसकी बात हो रही है और इननी वहागों में तापियविसमता कोद्विक के बीभागों में दृऊपध होगे इसने सबа निम्लिखीत में से और बराबरा बनाना चले था एंसर भी दिख़ाए निम्लिखीत में से कौन परवत निर्मानकारी सक्तियों से सब्बंद रखता है तो चटकन यानि कोई इलाका था यहां पर प्रेसर पड़ेगा तो बीट में से ठूट जाएगा इस पर का परवत बन सब्सक्तियों के नाम है भूकम पर अधिक के अंदर क्या होता है उस आस्थान पर के परत्यक्षता उपर बिंदु जहां भृण्स छेतर के साथ सौवी दारण होता यानि कि माल नेते हैं कि यहां भृण्स बूत पन क्यों यह दो प्लेटे थे यहां पास आपसमें टकराई या दूर गई इसी यह इला का हिला इसका उपर का च्छेतर को घरा है इसके वहिजाब से दूसरा प्रिस्वी के भीतर बिंदु जहां ब्रांस के पास सं-चलन होता है या या वात ऑइसा च्छेतर जहां पर बुखम्प हो गिए संमुल्भ का सनीकट केंदर यानि इसका जो हमें प्रिकांप अधी केंद्र हुए हैं कि अधी केंद्र छेहां हैं इसके ओपर नैंटी क्या केंदर यह होगा और इस पर न चाहिए यहां उद्गम केंदर के ठीक ऊपर यानि 90 डिग्री पर होता है और उद्गम केंदर यानि जहां से बुकंपिये तरंगे उत्पन होती है यह पूछ क्या रहा था अधिक एंदर के बारे में प्रित्विक की आंतिक सनचना के असप अंधर कों के से सधु तो जोलामुखी भुखंपिये तरंगों से ताप्माण से आंतरिक गहनतों के अध्याशत हुए हैं हम लोग की आंतिरी समाजना जानकारी की किससे मिलेगी तो कम त रंगों से मिला तो कहल करlaws को करण करद करान है यहां नेमलीखित में सो कौन सा होता है अकासमिक है लेकिन वहां अंतर जातवर है अकासमिक हो अंतर यह भी भुकमपी तरंग ही होगा जीन भुकमपी तरंगों की कारण सेल कनों में तरंगों की दिशा में आगे पीछे कमपन होता है यानि कि वहां दौनी की तरह चलता होगा मतलब तो कैसे इस तरह से धका देकर या इसका हो सकते हैं यानि धका देकर आगे जिताथ या कैसे जो दोनी चलता है तो कोई जागा यहां सेकेंडरी वेव है थोस द्रव और गय से तीनों के वाद ही हम से गुजर सकता है यहां देख लीजे लिटेल से है पी दोनी तरंगों के संचरन के समान अर्थात अनुधायर या संबीडन तरंगे इसका गमन ठोस द्रव और गैस में होता है यह तरंग आगे पीछे धक्का देखकर चलती है और ठोस में इनकी गति सबसंदिक 7.8 km होती है और यहां दोनी तरं चार किलोमेटर परती सेकेंड होती है अल्द वेव है धरहतल यह तरंगे के वाल धरहतल पर संचरन कर सकती है और इनकी गति 1.5-3 km परती सेकेंड है यह आरती रिछे होकर चलती है फलता यह सुरवाधिक मिनासकारी है यह जीक जैक फोर में चलती है हमारी पिर्थवी से को का गौतिक क्या होगा तो पी का सरवाधिक के वेख कहां होगा तो साथ तीन किलोमीटर और सेगेंडरी का सरे चार किलोमीटर यानि दोनों फूस की बात हो रही है जो अला मुख्य उद्गार के निम्न परकारों में से कौन सा एक पढ़ाया विस पूटक नहीं होगा यान यानिक जो क nadi होगा तो कोन है यहां हौ मत रही हौ अमेरिका का टेय्टर तो सबसे देखने चे हावाइयन या सबसे सांथ होगा इस्ट्रांभ वोली में है यांधे तुल्ला में अदिक्धियर होगा वॉलकेणियन इसका विष्वोट और भ्हायंकर होता है नीमन मेंसे कौन सा मगमा के ठंडा होने पर दिवार की तरह निरमीद होता है जो उसादी सहलों के संस्तर पर लगवद लंबाध हो जाता है उसका नाम होगा ऑई-सी टैक बोरिए एक दू तो ज्वालामुखी किरियाओं में अंतरवेधी अस्थलक किरतिया तो बैथवलित यहाँ भू परपटी में अतधिक गहराई पर निर्मित होता है माल लेते हैं कि यहाँ ज्वालामुखी का पाइप है सबसे नीचे यह होगा यहाँ नाचादन की प्रकिरिया के द्वारा भू पर पर परकट हो जाता है और यहाँ गिर्नाइट का बनायाग पिंड होगा इस तरह से लेकोलित यहाँ गुंबद नुमा विसाल अंतरवेधी च सम्तल होगा एवं पाइप रूपी लावा वाहक नली से जुरा होगा ऐसी आकिरती करनाटा के पठार में मिलती है इस उनकी अधिता चट्टान क्या अपर तिरित हो चुके है यानि कि प्रिथवी के ऊपर आचुका है डाइक है इसका निर्मान तब होगा जब लावा का पर समाना अंतर तल में चादर के रूप में ठंधा हो जाए तो यहां सीट यानि यहां जो करकट होता है एस बेस्टस की तरह पतला हो तो मान लेते हैं यदि माइगमा या लावा तस्तरी की तरह जम जाए इस तरह से तो लेपोलित कहलाता है प्रम्तु जब चटानों की मोर्दार अस्था में अपनती हो जाए या अभिनती हो जाए या ऐसे हो जाए के तौल में लावा का जमाव हो तो क्या काहेगा तो आज हम लोग ने क्या देखा तो मुहत्तुपूर्ण आज हम लोगा टिस्ट नम्र क्या था तो टिस्ट नम्र थिरी था असा करते हैं कि यहां पड़्यास अच्छा लगे तो जिरूर लाइक करें शियर करे, कोमेंट करे और सब्सक्राइब करे अगले बादे मिलते हैं, तब तक धन्यवाद